क्या sms के माध्यम से भी legal notice भेजा जा सकता है क्या? कई सारे लोगों ने तो ये भी प्रश्न किया। sms समझें या व्हाट्सएप समझें या ईमेल समझें, इसके माध्यम से भेजा जा सकता है या नहीं? इस प्रश्न का जवाब इस वीडियो में हम जानने की करेंगे कोशिश, प्रयास रहेगा हमारा। नमस्कार, आप सभी ने शुरुआत अशोक पांडे के साथ लीगल एडवाइस में की है। कानून की जानकारी यहीं से मिलेगी, सब्सक्राइब जरूर कर दें, आपका अपना चैनल है। बात करते हैं, can a legal notice be send through SMS, short message service. Short message जो मैसेजेस सर्विसेज होती हैं उसमें 160 शब्दों तक का आप भेज सकते हैं। अब तो उसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ गई क्योंकि वो 2-3 मैसेजेस को मर्ज करके भेज देता है। तो क्या उसे भेजा जा सकता है या नहीं? नहीं भेजा जा सकता। लेकिन आप व्हाट्सएप के माध्यम से, आप ईमेल के माध्यम से या किसी अन्य इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से अगर भेजना चाहें तो आप बेशक भेज सकते हैं। बट फिर भी इसके पहले मैंने आपको कुछ वीडियो में बताया था, जब कभी भी कानूनी नोटिस यानी legal notice जो आप भेजते हैं अपोजिट पार्टी को, चाहे वो रिकवरी ऑफ मनी के लिए हो, चाहे डाइवोर्स के लिए हो, कस्टडी ऑफ चाइल्ड के लिए हो, एलिमनी के लिए हो, मेंटेनेंस के लिए हो, या कोई भी आपका, अ, रिकवरी ऑफ मनी से संबंधित कोई केस है उससे हो, चेक नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट का हो, किसी भी टॉपिक पे अगर आप legal notice भेजें, आप रजिस्टर्ड इंडियन पोस्ट जो डाकघर होता है उसके माध्यम से भेजें। क्यों? भेजने की जो आपकी ओरिजिनल डिटेल्स है वो तो आपके पास रहती है, साथ ही साथ एक्नॉलेजमेंट वो भी आपके पास रहता है, और जो रिसीविंग मिलती है ना वो भी संभाल के रखें। वो ये साबित करती है आपने किस दिन और किस समय ये legal notice उन्हें भेजा था। तो ये आपके लिए सबसे बेहतर विकल्प रहेगा। बट उसके बावजूद अगर उसकी एक कॉपी आप legal notice की आप इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म से भेजना चाहते हैं या व्हाट्सएप करना चाहते हैं या ईमेल करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। sms ना करें, sms की वैलिडिटी नहीं होगी। तो ये आपके पास में एक उचित तरीका है। दूसरी बात, क्या सबूत के तौर पर अगर आपने भेजा हुआ है, अ, व्हाट्सएप के माध्यम या मेल के माध्यम से तो कंसीडर किया जाएगा? अगर टेम्परिंग नहीं हुई है, मैलफंक्शन आपके कंप्यूटर या आपके, अ, जो मोबाइल फ़ोन है उसके साथ में नहीं हुई है, तो उस कंडीशन में एक्सेप्टेबल है। आप खुद का सेल्फ इंडियन, अ, जो इंडियन एविडेंस एक्ट है सेक्शन 65 बी का सर्टिफिकेट प्रोड्यूस करके कोर्ट के सामने वो दे सकते हैं, अदरवाइज वो कंसिडरेबल नहीं होगा। तो पहला प्रश्न, जहां पर आप क्या sms के माध्यम से भेज सकते हैं? बिल्कुल नहीं भेज सकते। आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, बेशक कर सकते हैं, आप ईमेल कर सकते हैं, बेशक कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म ऑफ मोड से भेज सकते हैं, लेकिन बेहतर ये होगा कि आप रजिस्टर्ड इंडियन पोस्ट से, डाकघर से भेजें, वो ज़्यादा बेहतर विकल्प है। आपको ये जानकारी कैसे लगी मुझे जरूर कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा। साथ ही किसी परेशानी के लिए करना चाहते बात, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल है, लिंक है, जहां से आप मुझे बात कर सकेंगे कानूनी सुझाव या परेशानी से संबंधित। आप सभी जो कीमती महत्वपूर्ण समय मुझे देते हैं, इसके लिए आप सभी का बहुत धन्यवाद।